ये विवेक जी हैं। अभी रात को था पाला, बहुत सारी ओस थी तो पूरी बाइक गीली हो गई है, अभी बाइक साफ कर रहे हैं।
सर एक बार स्टार्ट करो बाइक को।
प्रॉपर्टी का क्या नाम है?
Janardan resort Pangot.
Janardan resort Pangot. तो इसका भैया करता धरता यही है। अभी जब लॉकडाउन था तो ये 2 महीना अकेले रहे हैं यहाँ पे, तो ये सारे रूम इन्होंने संभाले, साफ रखे, चलती हालत में रखे। मेहनती लड़का है, वेरी सपोर्टिव गाय। चलो अब इसे हम इससे इस ढलान से ना हमें नीचे लेके जाना है इसे। Sun has already risen, it is around 6 AM. Yeah, this is the view you can see behind that oak tree, beautiful sunrise. So we need to take it down. And there is my room. तो गाइस मैं निकल गया हूँ Pangot से। अभी मैं जा रहा हूँ Vinayak. Vinayak is 10 kilometre ahead, 10 kilometre आगे Forest Rest House है। तो ये रास्ता बहुत सुंदर है and it is full of birds if you are a bird lover. So अभी आगे जा रहे हैं। It's around 6 AM, very very beautiful atmosphere, birds are chirping. So let's keep going. तो ये जो चौराहा है जो कि Pangot से 4 किलोमीटर आगे है, ये गुग्गू खाम कहते हैं इसको। एक्चुअली मुझे नाम नहीं पता था। यहाँ प्रकाश जी मिले, मैंने थोड़ी इन्फॉर्मेशन ली। इनकी चाउमीन मोमोज वगैरह की दुकान है, नीचे होम स्टे भी है। तो is a very pleasant person. इन्होंने थोड़ी इन्फॉर्मेशन मुझे दी इस जगह के बारे में। जगह का भाई जी नाम क्या है?
गुग्गू खाम सर जी।
गुग्गू खाम। अच्छा अच्छा। तो यहाँ कैसे टूरिस्ट वगैरह मतलब?
हाँ, बहुत बढ़िया टूरिस्ट आता है यहाँ पे।
अच्छा अच्छा
हाँ, यहाँ पे ये यहाँ पे सनसाइट है, सनराइज है, सब हमारे यहाँ पे छत में बैठ के देख सकते हैं आप आराम से।
अच्छा, अरे वाह।
हाँ, पूरी नेचर वैली है, यहाँ से आगे पूरा दिखता है।
सो अच्छा अच्छा
यहाँ से ऊपर 1.5 किलोमीटर ऊपर चढ़ेंगे तो आप ट्रैक करके घनाल देवी पॉइंट है, घनाल देवी मंदिर है यहाँ पे, वहाँ से पूरा ऑल कुमाऊँ का व्यू है सर।
अच्छा, धनाल देवी, धनियाल देवी।
धनियाल देवी जी। हाँ
तो जो धनियाल देवी मंदिर है वो Vinayak से आगे है,
जी। नहीं नहीं, Vinayak से नहीं, यहीं से चढ़ना पड़ता आपको ऊपर, गुग्गू खाम से सीधा ऊपर चढ़ेंगे 1.5 किलोमीटर।
गुग्गू खाम से ऊपर ट्रैक होगा वो क्या?
जी हाँ, 1 फुट ट्रैक।
कितने
1.5 kilometre something.
चढ़ाई कैसी है?
चढ़ा एकदम स्ट्रेट है।
स्ट्रेट होगी है ना? आप लोग तो चढ़ जाएंगे फटाफट, हम लोग रह जाएंगे।
नहीं नहीं, साइड से जाने का भी है, जंगल जंगली रास्ता भी है।
अच्छा, तो भाई जी जंगल से जाए तो कितना लगेगा?
आधा घंटा लगेगा समथिंग जी।
अच्छा, अरे वाह, तो व्यू बढ़िया रहता है।
बहुत पूरा ऑल कुआं का भी मिलेगा वहाँ से।
ऑल कुमाऊं का,
हिमालय तो एक कोने से दूसरे कोने तक पूरी रेंज दिखती है वहाँ।
क्या बात है, वाह। चौखम्बा से लेके पूरा नंदा देवी, त्रिशूल, नंदा गुंटी, सब, क्या बात है, क्या बात है।
नंदा देवी जी सारा पर्वत दिखा देता।
चलिए प्रकाश जी बहुत बहुत धन्यवाद। ये इनके नंबर है इनके, थोड़ा सा इसको, हाँ जी जी, ये इनका नंबर है भैया, कोई कांटेक्ट करना चाहिए।
दीप रेस्टोरेंट हमारा, इसका नाम।
ये मुस्कोटिया गुड़ चाय भी देते हैं, इनकी स्पेशलिटी ये है, गुड़ की चाय पिलाते हैं।
हाँ।
अब आपको व्यू दिखाते हैं थोड़ा यहाँ से। ये देखिए, ये व्यू है एंड ये चौराहा है। This is only cross roads and this is the killer view that they have. You can imagine if you stay in some properties like that down, how beautiful can be view. So just straight steep beauty and very easy to reach. There are some old cottages there, very easy to reach junction hai, and it is more pristine than Pangot, so there are options. Just drive 4-5 kilometers ahead and you are into this beauty. Or again, if you want some more remote options, then there are these. So this is very much near Vinayak Forest Rest House. These are their coordinates, all the details are written there. We'll go down and have a look at the room. ये देखिए, this is the view from the room. This is the gallery. कमरा भी दिखाते हैं। ये कहते हैं कि 1500 की रेंज में होंगे ये। This is the lowest category that they have. Then there are like this chalets and all. We'll just see the room. This is pine forest, pine trees standing tall. So this is the room. Very basic. Mattress seems to be good, good quality.
Warm inside. This is the view you get when you come out. देवदार के सुंदर पेड़। जब आप उत्तराखंड सोचते हैं तो यही पेड़ आपके जहन में आते हैं। And these are oak trees, बांज के पेड़। It is exceptionally good oak forest. Life cycle of a butterfly. Nainital Forest Division, and here we are. Here is the bike, and we are at Vinayak Forest Rest House, 10 kilometers ahead of Pangot. तो 200 मीटर ऊपर जाके यहाँ से Forest Rest House है ऊपर। And this is the British bungalow which offers a great. तो भाई लोगों, अगर ऐसा ही अच्छा कंटेंट देखना है, ऑफ बीट नए नए रूट जानने हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। This is a request, क्योंकि this will give me encouragement. So I am very much new to YouTube, तो थोड़ा एनकरेज कीजिएगा। So I will make new journeys for you you know. Now I can hear a barking deer. Yeah, this is barking means leopard is around. Leopard is on the movement, very near to us. यहाँ से आ रही है इसकी आवाज़।
अभी तो दिन निकला हुआ है, 6:30 का वक्त है। आप शाम को या अर्ली मॉर्निंग और late evening, you can imagine the scene when there are so many leopards and this forest is full of leopards. थोड़ा हाई है, यहाँ पे बाघ नहीं चढ़ पाता, but leopards love this kind of forest. यहाँ से यूजुअली हिमालय का बहुत सुंदर व्यू दिखता है, बट आज चूँकि कोहरा लगा हुआ है तो व्यू नहीं है। अभी बारिश का मौसम है तो कोहरा होना लाजमी है। बर्ड्स आप सुन सकते हैं बैकग्राउंड में। This place is like 500 species of birds, and if I am not wrong, you know all India we have like 1200 species, so 500 to 600 are here. So that's why it's a birder's paradise. तो भैया ये हालात हैं, हम यहाँ पर चढ़े हैं ऑल the way Vinayak से 5-6 किलोमीटर ऊपर। यहाँ से अमेजिंग व्यू आता है इन अदर टाइम्स हिमालय का, और त्रिशूल, नंदा देवी सभी कुछ दिखता है। यहाँ में एक लोकल भाई साहब मिले हैं, ये बता रहे हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। भाई साहब बताइए व्यू क्यों नहीं आ रहा?
तो यहाँ कोहरा की वजह से ना।
अच्छा, बरसात के मौसम में नहीं आता जी।
हाँ हाँ हाँ, वही तो।
अच्छा, यहाँ व्यू अच्छा लेना हो तो किस जगह से देखा जाए?
तो ऊपर मैं क्या ना ब्रह्मस्थली से।
ब्रह्मस्थली।
हाँ, मंदिर है यहाँ पे
अच्छा, मंदिर है ब्रह्मस्थली। अच्छा अच्छा, तो उसका रास्ता कितना लंबा होगा?
लंबा। अभी तो यहाँ से रोड में तो यहाँ से 1 किलोमीटर आगे को जाना पड़ेगा तुम्हें, वहाँ से आधा किलोमीटर पर पैदल का रास्ता है।
हाँ जी। अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए।
हाँ
वहाँ मैंने सुना, मुझे नीचे भी किसी ने बताया बहुत अच्छा व्यू आता है।
हाँ हाँ, बहुत बढ़िया आता है वहाँ।
जी जी जी, चलिए भाई जी धन्यवाद। तो ये गाइस देखिए, this can be any motor biker's dream. यहाँ से ये बांज का फॉरेस्ट शुरू हो रहा है। Now we are going back, we will have breakfast in the open, beautiful breakfast in a beautiful location.
तो अभी मैं Forest Rest House Vinayak में हूँ। ये यहाँ के जो कर्मचारी लोग हैं जो हमारी कमान संभाल के बैठे हैं, उनसे मुलाकात हुई। यहाँ कहते हैं 9 महीने कड़ाके की ठंड पड़ती है। देखिए अभी जून में दिल्ली जब तप रही है, यहाँ पे कोहरा है और खूब मतलब ठंड है, तब भी ये लाइन ऑफ ड्यूटी में हमेशा रहते हैं। विंटर में भी आपको मिलेंगे। और ये जो Forest Rest House है, ये जो मिलिट्री है, इंडियन आर्मी के काफ़ी ऑफिसर्स यहाँ पे रुकते हैं। It is very popular among them. तो भाई जी क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहन सिंह।
अच्छा, तो भाई जी वाइल्ड लाइफ का इधर क्या है? लेपर्ड्स है मैंने सुना है।
नहीं, लेपर्ड हैं सर,
जी जी, और क्या क्या?
लेपर्ड हैं, मतलब यहाँ भी 2-3 प्रकार के लेपर्ड हैं।
जी
वैसे ये अब यहाँ तो बाघ कहते हैं ना पहाड़ में हमारे, तो बाघ तो यहाँ है नहीं, बाघ केवल ठंडे, ज़्यादा ठंड में रहता है बाघ।
जी जी, हाँ जी जी,
हाँ, और वैसे लेपर्ड हैं अलग अलग प्रकार के, धारीदार भी हैं, गुलदार भी हैं यहाँ, और दिख जाते हैं, मतलब
अच्छा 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 अच्छा
दिखते ही ज़्यादा है यहाँ, दिखते ज़्यादा है क्योंकि जंगली जानवर वगैरह वगैरह उनका भोजन भी यही है, ठीक है ना।
अच्छा अच्छा, जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल, भोजन है, हिरन हुए तो।
हिरन है, हिरन भी है यहाँ, जड़ाऊ बारहसिंगा कहते हैं उसको, वो भी हैं।
जी जी, अच्छा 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 अच्छा,
और मतलब बहुत प्रकार के जानवर हैं यहाँ उनका भोजन के लिए ना।
हम्म, जी जी। तो आपको लेपर्ड्स वगैरह ये जो है कितने दिन में दिख जाते हैं?
लेपर्ड के बाघ दिख जाते हैं, जब हम गश्त में जाते हैं तो दिख ही जाते हैं।
अच्छा अच्छा, तो गश्त,
रोड क्रॉस करते हुए बच्चों के साथ भी मिल जाते हैं, छोटे बच्चे भी हैं,
अच्छा, ओह जी। तो अगर मान लीजिए अगर कभी मिल जाए तो क्या करना चाहिए हमें?
मिल जाएगा। अपनी सावधानी, मतलब एकदम से छेड़खानी नहीं करो तो कुछ नहीं करते, रुक जाना चाहिए।
रुक जाना चाहिए?
जैसे आप मोटरसाइकिल में जा रहे हो या गाड़ी से जा रहे हो, गाड़ी रोक ली, उसको वार पार, उसको अपना रास्ता जाने देना ठहरा ना, उसको छेड़खानी नहीं करेंगे तो तब जाके के वो अटैक करेगा, नहीं तो नहीं करेगा।
हाँ जी हाँ जी, जी जी जी, नहीं करेगा। अच्छा, जो वाइल्ड बोर भी है यहाँ पे, जंगली सुअर,
हाँ, जंगली सुअर तो बहुत ही हैं सर।
अच्छा, तो उनका क्या स्वभाव होता है?
जंगली सुअर ऐसा है, मतलब वो तो ग्रुप में है, ग्रुप में ज़्यादा बच्चों वाला, मतलब बार बच्चे इस टाइप के होते ही हैं, उनके बार बच्चे होते हैं।
अच्छा, अच्छा,
और मतलब एकदम से वार वो भी नहीं करता है। अगर हम जंगल में जाते हैं तो गश्त करते हुए थोड़ा हल्ला गुल्ला, थोड़ा खांस खूस लिया ना, खांस खूस लिया तो वो समझ जाता है कि कोई आदमी आ रहे हैं, वो साइड हो जाता है।
जी जी, खास खोसलो तो सावधान हो जाता है, कोई आ रहा है। जी, ओके। अच्छा, यहाँ पे सबसे खतरनाक मैंने सुना है यहाँ पे भालू है।
भालू भी है,
अच्छा, भालू से क्या सावधानी होती है, क्या कैसे रख?
भालू से आप अगर मान लिया दिख गया तो छेड़खानी नहीं, अपने को सुरक्षित मतलब अपने को सही रखना ठहरा, मतलब एकदम से मतलब वही है, हल्ला गुल्ला करते हुए जब भालू दिख गया तो वो भी साइड हो जाता है एकदम से, वो आर वो भी नहीं करता है।
जी जी। अच्छा अच्छा, ठीक है। ये भाई जी ने बताया आपको फॉरेस्ट में बिल्कुल 35 साल हो गए, इतना तजुर्बा है आपको।
हाँ, 35 साल हो गए, 34-35 साल हो गए सर।
जी जी। तो Nainital वृत्त में ही करा कि?
जी हाँ, अभी भी मैंने यही किया सर।
अच्छा, तो आपको तो पूरा अंदाजा होगा इधर के फॉरेस्ट का, गहराई में सारा देखा होगा।
हाँ, पूरा जंगल जंगल पूरा अपने मैंने देखा है, अनुभव भी है फिर थोड़ा बहुत, और प्रैक्टिकली भी प्रैक्टिकल हो गया कि काम करते करते हर चीज़ का अनुभव हो जाता है।
जी जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे ना पेड़ों के नाम हैं, ये चीज़ हर कोई आदमी जड़ी बूटी है, मैं बता सकता हूँ कि ये जड़ी बूटी किस काम आएगी, मतलब अनुभव हो गया।
जी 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 जी। हाँ जी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, वो तो है। नहीं चलिए बढ़िया है।
और जी, और बाकी मतलब सही है।
हाँ जी हाँ जी, बताइएगा। जी।
मतलब यहाँ पर ठंड इतनी है कि मतलब बर्फ़ पड़ती है, फिर बर्फ़ पड़ती है बहुत,
ओह अच्छा अच्छा अच्छा। ओहो, तो बर्फ के दिनों में भी आते हैं?
बर्फ़ पड़ती है। बर्फ़ के दिन में हम यहीं रहते हैं जी।
अच्छा अच्छा, ओके।
और
नहीं चलिए बढ़िया है, भारत सरकार की सेवा कर रहे हैं, फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के।
हाँ, वैसे भी कोई भी बाहर से आए, हम मतलब हमसे पूछते हैं ना, डील करना हमको बहुत मतलब हमने सीखा है ना, सीखा है कैसे बात करते हैं, कैसे क्या करते हैं ना।
जी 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 जी
हर आदमी को डील करने के लिए थोड़ा सा
जी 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 बिल्कुल।
अपने में वो है, मतलब हुनर है, हुनर।
फील्ड हुनर है और एक गेस्ट को खुश करके भेजना है कि भाई नाराज ना हो जो अपना आए इतना दूर से, है ना।
हाँ हाँ हाँ, ये
हमारी जो वाइल्ड लाइफ है, वाइल्ड लाइफ लवर्स है, नेचर लवर्स है। चलिए मोहन जी, जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी ठीक है sir, thank you sir.
Thank you very much. Okay sir, okay. भाई साहब रोड देख लो, बिल्कुल मस्त भी है। 8:30 के करीब का वक्त है सुबह का, देखिए so beautiful. Time for breakfast. Now we are back to our smiling guy Prakash to have breakfast. जो हमें अभी रास्ते में मिले थे सुबह प्रकाश जी। ये देखिए नीचे मुर्गियां मज़े से घूम रही हैं। ये काले रंग का मुर्गा। हम इस रोड से अभी आए हैं सामने से। ये देखिए, आहा क्या पेड़ है देवदार का, देखिए शानदार। और this is my breakfast table. इस पे भैया अभी ओस पड़ी हुई है रात की। It is fully wet, you can see.
देखिए ये सुंदरता है पहाड़ों की, फर्स्ट क्लास खुला एटमॉस्फेयर। वहाँ देखिए लॉग हट्स है ऊपर रुकने के लिए।
मैगी तो बढ़िया बनती सर हमारे, सब तारीफ करते जो भी आते हैं।
हाँ, ये मैगी में छोक लगा रहा प्रकाश, कह रहा बरसात में मज़ा अलग है पहाड़ों में मैगी खाने का। ये देखो वेजिटेबल्स वाली रंगीन मैगी, बिल्कुल कलरफुल। 8:45 हो गए हैं, नाश्ते का वक्त। पहाड़ों का प्यार, प्रकाश का प्यार, ये मैगी। इसके बाद अभी ऑमलेट और परांठा भी बना रहा है। So this is just a starter, see the atmosphere. ये भैया प्रकाश का कुक आ गया नींद वींद पूरी करके, और अभी ऑमलेट बना रहा है हमारे लिए।
नींद तो आती नहीं है प्रकाश की कुक को। हाँ सोता
हाँ <laughs> प्रकाश जाग रहा था और कह रहा यार कुक सो रहा है मेरा। कुक अभी आ गया, देखिए क्या बेहतरीन ऑमलेट बना रहा है।
कुक तो शाम 4 बजे सोता है, 5 बजे उठ जाता है।
<laughs> तो देखिए कुक कुक की तरह ही बना रहा है देखिए। और ये परांठा बनाया हमारे लिए, तो भी परांठा ऑमलेट खाएंगे इसके बाद। यहाँ एक नई चीज मिली है, मस्कोटिया चाय कहते हैं इसको। This is a special kind of masala jaggery. So it's a kind of masala jaggery. So all these things are mixed up here. So it's a very extremely herbal. And I mean this box comes for, ये box कितने का आता है?
375 रुपये।
375 rupees. This box comes, and this is a smaller box, and this is the tea.
225, 225।
कितने के? 225. This small box comes, and this is the tea. Oh, खोलना एक बारी प्रकाश. That he serves. It is from Maskotia Farms. This is the tea, totally herbal, and he makes and serves it. And I asked him, where is Maskotia? Can you see at the top? At the top there is a small shed. It is produced there. So there is the farm. That place is called Maskotia. From there, this special kind of jaggery and this chai production is done, and it is served here. So anytime you are around, just pay 45 rupees and you can have a great cup of herbal tea, local produce, to produce the local people and to avail of the great healthy benefits of Himalayan goodies.
So hello guys, time to check out now. Breakfast is done. So I'm back to my hotel in Pangot. So time to check out, and I'll go to Bhowali and I plan to go to Sattal. Then later I have train. So till that time I will see. 3:30 is the train. So we will see till 3:30 which places we are able to cover. तो मैं आपको थोड़ा होटल दिखा कैसा था। तो रात को भैया सैटरडे नाइट थी, सारे होटल बुक, कोई 3000 मांग रहा, कोई 4000 मांग रहा, कोई 5000 मांग रहा। और मैंने ये ब्यूटीफुल बेड वाला होटल लिया है सिर्फ 600 रुपये में। ये देखिए फायर प्लेस भी है यहाँ पे, बहुत beautiful, and toilet is also very clean, बढ़िया है, ठीक है। Space wise it is pretty good and ventilation बहुत अच्छी है, खूब सारी खिड़कियाँ आप देख सकते हैं। बट एक इस रूम में ना एक छोटी सी मिस्ट्री है। मैं रात को तो मजे से सो गया, थका हुआ था, और सुबह उठ के देखा तो यहाँ पे इनका एक शीशा टूट रखा है। तो भैया ये है विंडो व्यू, और ये देखिए it goes all the way out. तो यहाँ पे शीशा है ही नहीं खिड़की में, तो मैं बिना शीशे की खिड़की के साथ पूरी रात सो रहा था। This is the mystery, but this is the killer view. So the शीशा I don't regret because anyway I was alone. तो जहाँ आप ये देख रहे हैं यहाँ पर कोई शीशा नहीं है सामने। One glass is missing, it is broken, they have ordered it, it will be supplied, then it will be intact. But यार व्यू देखो क्या किलर व्यू है। देखो नीचे all Pangot is visible in 600 rupees only. Janardan guest house है इसका, तो मेन चौक के पास ही बना हुआ है। And manager is a Keralite, he is running this property pretty nice, very supportive guys. Vivek करके there is one guy who is providing services. बहुत अच्छा होटल है ये, फायर वगैरह का भी प्रबंध करते हैं, बोन फायर वगैरह रात को करना हो तो it is excellent. 10:30 is the time, 3:30 is my train, and we are just checking out from Pangot. So this is the main square. Now I'm going to go to Nainital, and via Nainital I'll go to Bhowali and maybe Sattal too. Let's see how much time offers. Train नहीं निकलनी चाहिए, I shouldn't lose my train, that is my concern. Okay, we will leave this paradise now. ये देखिए मेन हाईवे पे colonial heritage, British architecture of Nainital. Just crossing Nainital, going to Bhowali. This is the atmosphere, and there is the famous Naina Devi temple. People are boating और बादल उड़ रहे हैं, देखिए।
दादी कैसा है किराया बोटिंग का?
210 रुपये।
210 रुपये। ओके, फुल बोट है। ओके, कितनी देर का करते हैं?
इसमें लगता है 20-25 मिनट।
20-25 मिनट। चलिए। Nainital से Bhowali जाने वाला ये हाईवे है जो आगे भीमताल पे भी जाता है। तो अभी मैं Bhowali जा रहा हूँ, फिर वहाँ से भीमताल, ताकि हम वापस काठगोदाम चल सके। अभी 3 घंटे वक्त है ट्रेन चलने में, तो मैंने कहा why to take this small route, I will take a longer route and more scenic route. You can see the highway, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। How beautiful is the highway, see. तो भैया Bhowali आ गए, तो we will spend some time here and then on the right hand this sign you see that says Haldwani. This one, Haldwani is that side where this police guy is sitting. So we'll go down and check out from here. So guys, there was some time to go and there cannot be any other place more appropriate to end this journey than in Forest Rest House Bhowali. ये है Bhowali का Forest Rest House. शायद अगर आपने मेरे पिछली वीडियोस देखी होंगी तो I made a full series and ये मेरा पहला Forest Rest House था उस सीरीज़ के दौरान जिसमें मैं रुका था। It is a wonderful forest rest house से British architecture with all the facilities. तो still there was 1 hour to go, you know, I can afford to be little late. अभी only it is 12:30 and I have to be there at 3:30, so lot of time to go. तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी थोड़ी 5-6 महीने पुरानी जो यादें हैं उन्हें ताज़ा कर लिया जाए।
They have a wonderful out house here where I am going to drink tea now. तो दोस्तों देखिए, जगहें वहीं रह जाती हैं और इंसान इतने प्रीशियस होते हैं, companies more precious, you know, your friend circle, family, they are the most important people in your life. Last time मैं अपनी फैमिली के साथ आया था some 6-7 months back, and then here we were sitting and having our lunch, dinner. Now I'm missing my two children very much, my wife very much. So I love them all, you know, it was a wonderful time we had here. And अभी मैं मिस कर रहा हूँ। Anyway, I'm going to them, so in the night, you know, I'll meet my sweet sweet small children. ये देखिए अंदर बैठ के कुछ इस तरह का व्यू है। देवदार का फॉरेस्ट है। अभी हम किलबरी में थे, वहाँ Vinayak में oak का फॉरेस्ट है, बांज का। और यहाँ देखिए देवदार का, this is cedar tree. So ऊंचाई पे सब कुछ डिपेंड होता है। ऊपर oak होगा, नीचे देवदार होगा, उसके नीचे pine होगा, उसके नीचे साल होगा। जब हम जिम कॉर्बेट में थे अभी, तो वहाँ पर साल का फॉरेस्ट था। हर एक फॉरेस्ट की अलग खुशबू है, अलग रंग है, अलग प्रकार के प्राणी है, हर एक अलग तरह के एहसास देता है। Forest, it's very simple to say, but you know there is a difference between jungles, woods and forest. Everything is different if you see, observe carefully. So हर एक जगह अपनी रिचनेस है, अपने प्लसेस है, अपनी ब्यूटी है, बस आप में देखने का नजरिया होना चाहिए। तो भैया चाय अपनी आ गई है, चाय को एंजॉय करेंगे इस नज़ारे के साथ। Down the forest rest house they have this wood house also built during British times, very tastefully with wood logs. You will see such things rarely in India because they are completely, you know, destroyed because they are wood, so they are easily perishable. ऐसा लकड़ी का जो ब्रिटिश टाइम्स का बने हुए बंगले आपको इंडिया में बहुत ही कम दिखाई देंगे, क्योंकि लकड़ी जल जाती है, नष्ट हो जाती है, तो इसकी संभाल देखभाल करना तो इनकी ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की अचीवमेंट है। It is standing in such a beautiful shape. और ये नीचे थोड़े से इनके हाउसेस हैं, ये जो एम्प्लॉयज़, जो कर्मचारी हैं उनके यूज़ के लिए।
बहुत ही ब्यूटीफुल प्रॉपर्टी है। जो Bhowali का टीबी सैनिटोरियम है, when you enter Bhowali from Nainital and there is a way that goes up like 400 meters and then you have to drive and then you reach here. अगर और नहीं तो कभी देखने ही आ जाइए, सिर्फ फोटो के लिए और देखने के लिए वो बहुत सुंदर है। आप सुन सकते हैं पीछे Bhowali, जबकि छोटा सा कस्बा है, शहर है, लेकिन यहाँ इतनी शांति है, 450 मीटर में सब कुछ शांत हो जाता है। It's a very beautiful place. और टीबी सैनिटोरियम में आप जानते हैं, इवन जो पंडित नेहरू थे, उनकी वाइफ थी Kamla Nehru, she died of TB, tuberculosis. तो उनका भी इलाज था, क्योंकि उन दिनों में टीबी का इलाज नहीं होता था, तो वो कहते थे कि भैया सैनिटोरियम में भर्ती हो जाओ जहाँ हवा पानी अच्छा हो, तो और दिन कुछ जी जाओगे। तो जो मिसेस कमला नेहरू थी, उनकी वाइफ, वो भी इसी Bhowali के टीबी सैनिटोरियम में भर्ती हुई थी। और इसके कारण ही that was the first British building to come up in the town of Bhowali. So around the TB sanatorium, then later this township came up near Nainital. So British राज के दौरान ही Bhowali एग्जिस्टेंस में आया। एक हाईवे ऑन my plates जो शो था, उसमें भी रॉकी एंड मयूर यहाँ पे एक होम स्टे है बहुत सुंदर, वहाँ पे गए थे and they tasted food, then locally made jams. और यहाँ से Bhowali, रामगढ़, मुक्तेश्वर, ये एक चेन है, यहाँ पे बहुत सारे फल पैदा होते हैं। और Bhowali तो फलों की मेन मंडी है, जो फल पैदा होते हैं वो यहाँ पे आके बेचे जाते हैं। तो फलों का बिल्कुल भंडार है। फलों का भी जो सीज़न है यहाँ पे, जैसे आड़ू होगा, नाशपाती होगी, है ना, और सेब से ख़त्म होता है ये सीज़न, अगस्त में ख़त्म होता है। इन बिगिंस इन मई, मई से एक एक हर एक महीना आपको नए नए तरह के फल खाने को मिलेंगे। तो बहुत उपजाऊ और स्पेशल जगह है, तो कभी आइए, Nainital के पास ही है, जस्ट 11 किलोमीटर है, तो आइए और इन्जॉय कीजिए। और इसका temperature it is as good as Nainital, जितना Nainital में ठंडक है उतनी ही Bhowali में है। और देवदार के यहाँ पेड़ हैं और टाउन की सारी फैसिलिटीज़ है। Nainital में कंक्रीट का बहुत प्रयोग है, नेचुरल बहुत कम है, तो मुझे Nainital पसंद नहीं है, मैं Nainital अवॉइड करता हूँ। आपने देखा होगा मैं ऊपर जाके किलबरी रुका, और पहले भी पिछली भी जब जर्नी में आया था तो ऊपर बिनसर गए थे हम, बिनसर महादेव गए, मुक्तेश्वर गए, रामगढ़ गए, लेकिन Nainital मैं समहाउ अवॉइड करता हूँ। और या फिर नौकुचिया ताल ठीक है, थोड़ा प्रिस्टाइन है, वरना सात ताल बहुत अच्छा है, सात ताल is very pristine. तो ये थोड़ी लेड बैक लोकेशंस हैं जहाँ आप ज़्यादा इंजॉय कर सकते हैं। Nainital में भीड़ भड़क्का बहुत है और आजकल कोरोना का टाइम है तो बीमारी होने का डबल खतरा है।
ज़्यादा भीड़ भड़के में रेस्टोरेंट में घुसेंगे, बर्तन पता नहीं कैसे साफ करते हैं, क्या करते हैं, किस तरह का खाना सर्व करते हैं। Nobody can guarantee that your health that can not be compromise. So we are in some post covid era, so we have to be careful with our health. तो जाए ऐसी जगह जाए आप दूर दूर तक कोई दिखे ना और आप अपना आराम से इंजॉय कर सकें। बेशक वो Pangot हो, आगे आज हम Vinayak गए थे, Vinayak बड़ा सुंदर था, आपको दिखाया। और इस प्रकार से जगह ऐसी चूज़ कीजिए। उसके पहले हम Corbett गए थे, वो भी आपने देखा, विलेज थे बिल्कुल अंदर, बिल्कुल खाली, दूर दूर तक कोई नहीं है, फील्ड्स हैं, वहाँ जाके कीजिए enjoy. Why what is the fun in going in this big concretized hill stations, there is no use. आप शिमला में भी जाम में फंसते हैं, Nainital में भी जाम में फंसते हैं, तो ये यूजलेस है। It is a I mean wastage of money and time. Time हमें दिल्ली में हो, बॉम्बे में हो, 3 या 4, 5, 6 छुट्टी मिलती हैं और उसमें फिर आप ट्रैफिक जैम्स में फंस के और वो सारा you are smelling this petrol, this is how you are wasting your time. तो बेटर है अगर हिल्स में आए तो ऐसी थोड़ी लेट बैक जगह में आए, अच्छा करें, इंजॉय करें। और बाकी तो आपने देख लिया, शेव मैंने 4-5 दिन से नहीं बनाई क्योंकि मेरी जो रूटीन थी सुबह 5 बजे शुरू हो रही है और at 10, 10:30 I am going to bed, again I am waking up at 4। This is the routine for the past 4 days. तो because my concentration is only on travelling beautiful places and as much as I can, not to कि अपना नए नए सूट बदलने में और ये सब कुछ करने में। So that was really fun. तो गाइज ऐसा ही अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है, ऑफ बीट और कुछ जानना चाहते हैं और nature loving, if you have that kind of thinking, then do subscribe to my channel. I am very much new to YouTube, but it will encourage me in my efforts. और कुछ if you want any corrections और if you see any modifications, कहीं improvement की ज़रूरत है, ज़रूर कमेंट में लिखिए एंड लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, ठीक है ना, फ्रेंड्स के साथ। और काफ़ी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। This is from my travel experiences, very personal travel experiences. I don't go by this Wikipedia और गूगल। तो अपनी ढूंढी हुई जगहें हैं खूब, काफ़ी साल हो गए मुझे घूमते हुए इन जगहों पे, तो अपने तरह से घूमते हैं, अपने मज़े से घूमते हैं, कॉस्ट भी कम रहती है। अब ये देखिए जो मेरी बाइक है, ये FZ5 थी यामाहा की, ये मैंने काठगोदाम से ली। हाँ, क्योंकि एक ऑप्शन था कि दिल्ली से भैया बाइक चला के आते, बट यार रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है, कुछ हो जाता है और थकान अलग चढ़ती है। अब जैसे जाना है, 4 दिन के थके हुए हैं, अब दिल्ली कौन चला के लेके जाएगा बाइक। तो बढ़िया यह है, मैं तो भैया शताब्दी से आता हूँ और यहीं पर ही काठगोदाम में बाइक हायर कर लो और यहाँ से अपना जहाँ घूमना अपना घूम आओ, तो उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं पड़ती और मतलब बढ़िया है, आप सेफ भी है और कॉस्ट इफेक्टिव भी है, एनर्जी एफिशिएंट है। I mean I take Shatabdi, 3:30 पे आप शताब्दी पकड़ूंगा और 9 बजे मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। Tomorrow I can join work happily, I can go to bed in time, get freshen up and tomorrow I can join work. तो ऐसा करिए कि अपना एनर्जी एफिशिएंट हो। आजकल टाइम की वैसी किल्लत है हर एक इंसान को। तो that is my advice to you guys.
तो ठीक है गाइस, टच में रही है और देखते हैं अभी हम वापस जाएंगे। अभी हम जोलीकोट वाले रास्ते से वापस जाएंगे, that is the shortest route and with the least traffic. तो अभी हम we will hit Kathgodam now. अभी soon I am leaving from here. Excellent highway. अभी जोलीकोट 13 किलोमीटर है यहाँ से, Bhowali से जोलीकोट निकल रहे हैं। और ये देखिए नीचे पाइन का फॉरेस्ट शुरू हो गया। These are all pine trees where you see this Bollywood movies and all. तो जोलीकोट से नीचे जाने के लिए रास्ते में एक छोटा सा विलेज पड़ता है। विलेज का नाम है गेठिया। जो अपर गेठिया है वो तो है ठंडा, वहाँ मैंने देखा काफ़ी रिजॉर्ट्स वगैरह थे। और ये lower Gethiya, that is called Talla Gethiya. Talla Gethiya मतलब लोअर गेठिया। तो यहाँ पर ये पायलट बाबा का आश्रम है। ये देखिए, ये ऑन the way जब आप जाएंगे काठगोदाम या हल्द्वानी जोलीकोट, तो ये आपको रास्ते में गेठिया में मिलेगा ये आश्रम। और जब आप नीचे से चढ़ाई चढ़ते हैं Nainital जाने के लिए, तो ये आपको पेड़ इसकी पहाड़ की चोटी पे दिखाई देगा यही वाला आश्रम। आप देखिएगा, कभी आए तो ड्राइवर से पूछिएगा, आपको पहाड़ की चोटी पे यही दिखेगा आश्रम दूर से। ये इसका क्लोजर व्यू है, मैंने भी पहली बार ही देखा ये। तो भैया खाना वाना पैक करा लिया and we are well in time. 3:10 हुए हैं अभी और 3:30 की ट्रेन है। यहाँ मैं 2:40 पे पहुँच गया था, तो बाइक वगैरह वापस करी, खाना वाना अभी पैक कराया। Now we are heading back to Delhi. So good bye Kathgodam and thanks a lot for nice memories. So hasta luego till we meet next time.